नमस्कार दोस्तों, इस सीज़न में आपने ज़रूर सुंदर सुंदर पौधे लगाए हुए होंगे और आपकी बहुत सारी क्वेरी रहती है कि सर विंटर के सीज़न में हमारे जो सीजनल प्लांट होते हैं वो डैमेज हो जाते हैं। तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि इस मौसम में आप अपने Garden में केयर कैसे कर सकते हैं, खासकर सर्दियों के पौधों की। तो सबसे पहले हम बात करेंगे जो इस समय के सीजनल प्लांट है, जैसे पेटूनिया है, गजेनिया है, या फिर आपने अगर वेजिटेबल ग्रो की हुई है तो उसके बारे में भी। तो पहला जो सबसे बड़ा मुद्दा होता है वो होती है सनलाइट। देखिए, सर्दियों के मौसम में फूलों को ना इतनी खाद की ज़रूरत होती है ना पानी की। सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है उनके लिए सूरज का प्रकाश। तो आप अपने पौधों को कुछ इस तरह के तरीके से सेट कीजिए कि उन पर ज़्यादा से ज़्यादा धूप आ सके। बगीचे में अगर कोई बड़ा पौधा खड़ा है तो उसे प्रून कर दीजिए, जिससे आपके पौधों पर पाँच छः घंटे की भरपूर धूप मिल सके। पौधों को धूप देने के लिए जब भी आप वाटरिंग करें तो उन पौधों को थोड़ा पानी छिड़क दें, जिससे उनकी पत्तियाँ साफ़ हो सकें। तो धूप की कमी होने पर भी पौधे भरपूर भोजन बना सकते हैं। वेजिटेबल्स के मामले में आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखने वाली बात है। धूप होने के बाद दूसरा जो फैक्टर होता है वो होती है वाटरिंग। सर्दियों में ज़्यादातर जो पौधे मरते हैं वो ओवर वाटरिंग की वजह से ही मरते हैं। तो पानी देते समय दो बातें ध्यान रखिए कि ज़्यादातर कोशिश कीजिए कि आप अपने पौधों में ताज़ा पानी दें। अगर आपके पास ताज़ा पानी नहीं है तो पौधों को पानी देने का समय धूप निकलने के बाद का रखें और वाटरिंग उतनी ही कीजिए जितना आपके पौधे सह सकें। और दो दिन का अंतराल रखिए, अगर धूप ज़्यादा नहीं आती है तो फिर अंतराल को आप और भी बढ़ा सकते हैं। ध्यान रखिए कि पौधों के गमलों में पानी टिकना नहीं चाहिए। सर्दियों में अगर पौधों की growth की बात की जाए तो बिना खाद के ऐसा संभव ही नहीं है कि सर्दियों में पौधा growth करे। और फर्टिलाइज़र की बात की जाए तो मैं हमेशा से ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र का पक्षधर रहा हूँ, तो इसके लिए आपको चाहिए गोबर खाद या वर्मी कंपोस्ट या कंपोस्ट। सबसे बेहतर है वर्मी कंपोस्ट। वर्मी कंपोस्ट खाद जो है थोड़ी हीट होती है गोबर खाद से ज़्यादा। तो सर्दियों के मौसम में आप हर सप्ताह अपने पौधों में खाद दे सकते हैं। खाद देने के बाद, गुड़ाई करने के बाद उसमें पानी देना मत भूलिएगा। वाटरिंग उतनी कीजिए कि जिससे आपकी खाद में नमी बनी रहे। हर सप्ताह आपको खाद देनी है तो कभी भी जैविक खाद यानी कि ऑर्गेनिक और रासायनिक खाद साथ साथ नहीं देनी है। ना ही पौधों में आप ऐसा कीजिए कि रासायनिक खाद दें उसके बाद जैविक खाद दें। आप सिर्फ एक ही खाद का चुनाव रखिए। एक खाद देंगे तो आपका जो पौधा है वो अच्छे तरीके से सर्वाइव कर सकेगा और पौधों की growth जो है वो काफ़ी नेचुरल होगी और आपका प्लांट जो है हेल्दी और सुंदर दिखेगा।
अगर फ्लावर प्लांट की बात की जाए तो उसमें तरल यानी कि जैविक खाद, लिक्विड खाद आप दे सकते हैं। उसके लिए जैसे मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र है या फिर कंपोस्ट टी भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिए दोनों ही खादें थोड़ी कम मात्रा में दीजिए, क्योंकि इनमें पानी मिला होता है और पानी अगर थोड़ा सा भी ज़्यादा हो गया तो फिर पौधों को बचाना बड़ा ही कठिन हो जाएगा। और फिर आप कहेंगे कि सर पौधे तो हमारे डैमेज हो गए या ख़राब हो गए। अब मैं थोड़ी बात करूँगा प्रूनिंग की। ये थोड़ा सा अटपटा आपको लगेगा कि सर प्रूनिंग की क्या ज़रूरत है, लेकिन मैं आपको बताऊँ कि सर्दियों में जो पौधे सूख जाते हैं या जो पत्तियाँ ड्राई हो जाती हैं उन्हें आप हर सप्ताह थोड़ा-थोड़ा साफ़ करते रहें। इससे ये होगा कि पौधों को हवा मिलती रहेगी, धूप मिलती रहेगी और पौधों को जो पोषण मिल रहा है या जो एनर्जी मिल रही है वो उनकी वेस्ट नहीं होगी। उनके जो हेल्दी प्लांट, हेल्दी जो भाग है या ब्रांचेस हैं उनमें समय से पोषण मिलता रहेगा तो पौधा अच्छी तरह ग्रोथ करेगा। अगर आपके पॉट में वीड ग्रो हो गए हैं यानी खरपतवार उगाए हैं तो उनको भी आपको निकाल देना है, क्योंकि ये आपके पौधे से जो है फर्टिलाइज़र को सोखते रहते हैं। पौधा ग्रोथ नहीं करेगा, वो जो वीड है या खरपतवार है वो ग्रोथ करता जाएगा। तो हर सप्ताह या दो तीन दिन बाद आप इन्हें धीरे धीरे अपने पौधों से, गमलों से या मिट्टी से निकालते रहिएगा। तो ये चार पांच केयर टिप्स थी, धूप, पानी, खाद, प्रूनिंग, इन सब का ध्यान रखिएगा और हमें उम्मीद करते हैं कि आपका जो बगीचा है वो इन सर्दियों में बहुत ही सुंदर दिखेगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो उस वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल अगर आप पहली बार देख रहे हैं तो Gardening Help चैनल को subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा। एक बार comment करके हमें बताइएगा कि अगर आपको कोई समस्या है या क्वेरी है तो आप बेझिझक comment कीजिए, पूछिए हमसे। Thank you, आपका दिन शुभ हो।